नमस्कार, आइए सुनते हैं फणीश्वर नाथ रेणु की लिखी हुई कहानी Naina jogin. रत्नी ने मुझे देखा तो घुटने से ऊपर खोसी हुई साड़ी को कौचा की जल्दी से नीचे गिरा लिया। सदा सायरन की तरह गूंजने वाली उसकी आवाज कंठ नली में ही अटक गई। साड़ी की कौचा नीचे गिराने की हड़बड़ी में उसका आंचर भी उड़ गया। उस संकरी पगडंडी पर जिसके दोनों ओर झरबेरी के कांटेदार बाड़े लगे हों, अपनी भलमनसाहत दिखलाने के लिए गर्दन झुकाकर आंख मूंद लेने के अलावा बस एक ही उपाय था। मैंने वही किया, अर्थात पलट गया। मेरे पीछे पीछे रत्नी ने अपने उघड़े हुए तन बदन को ढक लिया और उसके कंठ में लटकी हुई एक उग्र अश्लील गाली पटाखे की तरह फूट पड़ी। मैं लौटकर अपने दरवाजे पर आ गया और बैठकर रत्नी की गालियां सुनने लगा। नहीं, वह मुझे गाली नहीं दे रही थी। जिसकी बकरियों ने उसके पाट का सत्यानाश किया है, उन बकरी वालियों को गालियां दे रही है वह। सारा गांव, गांव के बूढ़े, बच्चे, जवान, औरत, मर्द उसकी गालियां सुन रहे हैं। लेकिन लेकिन क्यों? शायद सच ही उनके सुनने और मेरे सुनने में फर्क है। मैं सचेतन रूपेण, अर्थात जिस तरह रेडियो से प्रसारित महत्वपूर्ण वार्ताएं सुनता हूँ, इन गालियों को भी सुन रहा हूँ। कान में उंगली डालने के ठीक विपरीत एक एक गाली को कान में डाल रहा हूँ। उसकी एक एक गाली नंगी अश्लील तस्वीर बनाती है, ब्लू फिल्मों के दृश्य। उदाहरण देकर थाना, पुलिस, अदालत, फौजदारी को न्योतना नहीं चाहता। रमेशर की मां ने टोका शायद। गांव भर की बकरी वालियों को सार्वजनिक गालियां दागने के बाद रत्नी ने रमेशर की मां के प्रजा स्थान को लक्ष्य करके एक महास्थूल गाली दी। रमेशर की मां ने टोका, पहले खेत में चलकर देखो, एक भी पत्ती जो चरी हो। रत्नी अब तक इसी टोक की प्रतीक्षा में थी शायद। अब उसकी बोली लयबद्ध हो गई। वह प्रत्येक शब्द पर विशेष बल देकर हाथ और उंगलियों से भाव बतलाकर कहने लगी कि वह पाट के खेत में जाकर क्या देखेगी। अपना भले घर की लड़की होती तो कहती अपना सिर, किंतु रत्नी सिर के बदले में अपने अन्य हिस्से का नाम लेती है। इसके बाद वह बहुत देर तक रत्नी की बातें सुनता रहा, लेकिन उन्हें लिख नहीं सकता, वारंट का डर है। किंतु रत्नी के बारे में अब कुछ नहीं लिखा गया तो जीवन में कभी नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि रत्नी की गालियों में मर्माहत और अपमानित करने के अलावा उत्तेजित करने की तीव्र शक्ति है। यह मैं हलफ लेकर कह सकता हूँ। रत्नी का नाम Naina jogin मैंने ही दिया था एक दिन, तब वह 7-8 साल की रही होगी। Naina jogin. देहात में झाड़ फूंक करने वाले ओझा गुड़ियों के हर मंत्र के अंतिम आखिर में बंधन लगाते हुए कहा जाता है, दुहाए ईश्वर महादेव, गौरा पार्वती, Naina jogin इत्यादि। लगता है Naina jogin नाम की भैरवी ने इन मंत्रों को सिद्ध किया है। 7 साल की उम्र में ही रतनी ने गांव के एक धनी प्रतिष्ठित वृद्ध को फिल चक्कर में डाल दिया था। उसकी बेवा मां वृद्ध की हवेली की नौकरानी थी। पंचायत में 7 साल की रतनी ने अपना बयान जिस बुलंदी और विस्तार से दिया था, कोई जन्मजात Naina jogin ही दे सकती थी। अब तो उसकी जामुन की तरह कजराई आंखें भी उसके नाम को सार्थक करती हैं, किंतु 7 साल की उम्र में ही इलाके में कहर मचाने वाली लड़की से आंखें मिलाने की ताकत गांव के किसी बहके हुए नौजवान में भी नहीं हुई कभी। उसको देखते ही आंखों के सामने पंचायत, थाना, पुलिस, फौजदारी, अदालत, जेल नाचने लगते। रतनी की मां सरकारी वकील को भी कानून सिखा आई है, बहस कर आई है सेशन कोर्ट में। सो पिछले 11 वर्षों में रतनी की मां ने मुंह के जोर से ही 15 एकड़ जमीन अर्जा है। पिछवाड़े में लीची के पेड़ हैं, दरवाजे पर नींबू, सूद पर रुपए लगाती है, 10 पैसा हाथ में है और घर में अनाज भी। इसलिए अब गांव की जमींदारिन भी वही है। गांव के पुराने जमींदार और मालिक जब किसी रैयत पर नाराज होते तो इसी तरह गुस्सा उतारते थे, यानी उसकी बकरी, गाय वगैरह को पड़ती जमीन पर से ही हाँक कर दरवाजे पर ले आते थे। वो गालियां देते, मारपीट करते और अंगूठे का निशान लेकर खुश होते थे। रमेश्वर की मां कल हाट जाते समय लीची की टोकरी नहीं ले गई ढोकर, इसलिए रतनी और रतनी की मां ने आज इस झगड़े का सृजन किया है जानबूझकर। रमेश्वर का बाप मेरा हलवाह है। रमेश्वर हमारे भैंसों का रखवाला यानी भैंसवार है। रमेश्वर की माँ हमारे घर बर्तन बासन मांजती है, धान कूटती है। इसलिए रत्ना अब अपनी गालियों का मुख धीरे धीरे हमारी ओर करने लगी। तू किसका डर दिखलाती है? शहर से आए भतार का? रोज मांस मछली और ब्रांडिल पीकर तेरे तेल बढ़ गया है। ए? मुझे अचानक रमेश्वर की मां की गंदी हल्दी, प्याज, लहसुन, पसीना मैल की सम्मिलित गंध भरी साड़ी की महक लगी। लगा अब रत्नी मुझे बेपर्द न करेगी, नंगा करेगी। खुद अपने को उसने पिछले 1 घंटे में 60 बार नंगा किया है। अर्थात जब जब उसने गाली का रुख हमारी ओर किया, हर बार यह कहना नहीं भूली कि रमेश्वर की माँ जिसका डर दिखलाती है वह मुनसा रत्नी का अथि भी नहीं उखाड़ सकता। ऐसे ऐसे मुदकी मुनसा को वह अपने अथि में दाहिने बाएं बांध के रखेगी। बगुला पंखी धोती कुर्ता और घड़ी छड़ी जूता वाले शहरी छैल चिकनिया लोग ऊपर से लक धक और भीतर फोक होते हैं। सफाचट मौच मुड़ाए मुचमुंडा लोगों की सूरत देखकर भूलने वाली बेटी नहीं रत्नी। रत्नी की माँ को इसका गुमान है कि बड़े बड़े वकील मुख्तार के बेटों को देखकर भी उसकी बेटी की अथि अर्थात जीभ नहीं पनियाई, कभी डकार भी नहीं किया।
रतनी अपने आंगन से निकल आई थी। रमेशर की माँ ने कोई जवाब दिया होगा शायद। अब रतनी और रतनी की माँ दोनों मिलकर नाचने लगी। उसका घर दरवाजे से 10 रस्सी दूर है, लेकिन सामने है। मैं रतनी और रतनी की माँ का नाच देखने को बाध्य था। रतनी की काव्य प्रतिभा ने मुझे अचंभे में डाल दिया। उसकी टटकी और तुरंत रची हुई पंक्तियों में वह सब कुछ था जो कविता में होता है: बिंब, प्रतीक, व्यंग तथा गंध। बतौर बानगी, अटना का साहब और पटना की मैम, रात खाए मुर्गी और सुबह करे नेम, तेरा झुमका और नथिया और साबुन महकौआ, तू पान में जर्दा खाए नखलौआ। रतनी और रतनी की माँ की यह काव्य नाटिका समाप्त हुई तो मैंने दरवाजे पर बैठे गांव के 2-3 नौजवानों की ओर देखा। मेरा चेहरा तमतमाया हुआ था, किंतु वे निर्विकार और निर्मल मुद्रा में थे। परिवार तथा पट्टीदार के मर्द पुरुषों की ओर देखा, वे पान चबा रहे थे, हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। लगता था इन लोगों ने रतनी की गालियां सुनी ही नहीं। मैंने जब भोजन के समय बात चलाई तो परिवार के एक व्यक्ति ने, जिन्हें शहर के नाम से ही जड़ैया बुखार धर दबाता है, हंसकर कहा, शहर से आने के बाद आप कुछ दिन ऐसी असभ्यता करेंगे यह हमें मालूम है। इन छोटे लोगों की गाली पर इस तरह ध्यान कोई भलमानस नहीं देता। इस तरह गालियों के अर्थ को प्याज के छिलके की तरह उतार उतार कर समझने का क्या मतलब? शहर में क्या औरतें गाली नहीं देती? अजब इंसाफ है। गाली सुनकर समझना अन्याय है, असभ्यता है, मन में मैल है मेरे। अश्लील और घिनौने मुकदमे के कारण रतनी की बदनामी बचपन से ही फैलती गई। जवान हुई तो बदनामियां भी जवान हुई। फलतः गांव के हिसाब से पक जाने पर भी कोई दूल्हा नहीं मिला। मिलता भी तो घर जमाई होकर नहीं रहना चाहता था। 2 साल हुए, निमोछियां जमान न जाने किस गांव से आया सांझ में, और रात में भात खाने के लिए घर के अंदर गया तो रतनी की माँ एक हाथ में सिंदूर की पुड़िया और दूसरे में फरसा लेकर खड़ी थी। छदौड़ी की सीध में सिंदूर डालो, नहीं तो अभी हल्ला करती हूँ, घर में चोर घुसा है। तो सीखिया नौजवान जो हर सुबह को शीशम की कोमल पत्तियां तोड़कर ले जाता है, वही है रतनी का रतन धन। पूछताछ करने पर पता चला कि हाल ही में एक रात को रतनी ने इसको लात से मारा, घर से निकालकर चिल्लाने लगी। पूछे कोई इससे कि इतना दूध मलाई, दही मांस मछली, कबूतर, तिस पर धात पुष्टई दवा, तो अलान ढेकान खाकर भी जिस मर्द को आधी रात को हंपनी शुरू हो उसका क्या कहा जाए। लोग दोख देते हैं मेरे कोख को कि रतनी बांझ है, निमक हराम और किसको कहते हैं। मैं अब इसे मानसिक विकार मानने लगा हूँ। अब तक सामाजिक समझ रहा था कि छोटी जाति की औरत गांव की मालिकिन हुई है, नहीं सामाजिक भी है। मेरे पट्टीदार के एक भाई ने कहा, कोई उसका क्या बिगाड़ सकता है। गांव के सभी किस्म के चोर अर्थात लती पति और सिन्ना जोर दिन डूबते ही उसके आंगन में जमा हो जाते हैं। इलाके का मशहूर डकैत परमेसरा रतनी की बात पर उठता बैठता है। मुखिया और सरपंच रतनी की मां के खिलाफ चूं भी नहीं कर सकते। रतनी की मां से कोई रार मोल नहीं लेना चाहता, इसीलिए दिन भर गांव के हर टोले में दोनों घूम घूम कर झगड़ा करती फिरती हैं।
रतनी अकेली खस्सी बकरे को जिबह कर देती है। रतनी की माँ चोरी का माल खरीदती है, थाली लोटा गिलास। सुबह को मालूम हुआ शहर से आया हुआ मेरा प्रेस्टीज प्रेशर कुकर गायब हो गया। दोपहर के बाद धोती गुम। रात में रमेश सर की माँ फिसफिसाकर आंगन में कह रही थी। रतनी बोलती थी कि सिद्ध करके छोड़ेगी इस बार। उस दिन इस तरह पीठ दिखाना अच्छा नहीं हुआ शायद। और यह सब इसलिए कि मैंने रतनी के तथाकथित पुरुष को बुलाकर उसका पता ठिकाना पूछा था और उसको समझाया था कि गांव में अब एक नई बात चल पड़ी है। उसने बीबी की मार सह ली। नतीजा यह हुआ है कि कई औरतों ने अपने घर वालों को पीटा इस गांव में। रतनी ने चिल्ला चिल्ला कर सारे गांव के लोगों को सूचना देने के लहजे से सुनाया था, सुन लो हो लोगों, अब इस गांव में फिर एक सेशन मुकदमा उठेगा सो जान लो। इस शहर का कानून यहाँ छांटने आया है। कोई अपने घर वाले को लात मारे या चुम्मा ले, दूसरा कोई बोलने वाला कौन? देहात से लेकर शहर तक तो छुछुआते फिरता है, काहे कि कोई मोंगी मुंह में चुम्मा लेती है। मैं रोज हारता, रजनी रोज जीतती। मुझे स्वजनों ने सतर्क किया, सांझ होने के पहले ही मैदान से घर लौट आया करूं। किसी ने शहर लौट जाने की सलाह दी। मुझे लगता रोज ताल ठोंक कर एक नंगी औरत पहलवान मुझे चुनौती देती है, थप्पड़ घूंसे चलाती है। भागूंगा तो गांव की सीमा के बाहर तक पीछे पीछे फटा कनस्तर पीटती और बकरे की तरह बो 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 करती जाएगी। गांव भर के लोग तालियां बजाकर हंसेंगे। मुझे हथियार डाल देना चाहिए। एक औरत, सो भी ऐसी औरत से टकराना बुद्धिमानी नहीं। एक सप्ताह तक चोरी चपाटी करवाने के बाद एक नया उत्पात शुरू किया। रात भर हमारे दरवाजे और आंगन में हड्डियों की बरखा होती। नंगी औरत ताल ठोंक ठोंक कर ललकार रही है, मर्द का बेटा है तो मैदान में आ। मैदान में मुझे उतरना ही पड़ा। रात में नींद खुली, दरवाजे के सामने जो नया बाग हम लोगों ने लगाया है उसमें भैंस का बच्चा घुस गया है शायद। मैं धीरे धीरे बाड़े के पास गया। पट! अमलतास के कोमल पौधों को तोड़कर गुलमोहर की ओर बढ़ते हुए हाथ को मैंने खप से पकड़ा। कलम घिसाई के बावजूद पंजे की पकड़ में अब तक खम बचा हुआ था। क्यों? मैंने बहुत धीरे से पूछा। छोड़िए, जवाब भी उसी अंदाज में मिला। क्यों तोड़ा है? क्या मिला? क्यों तोड़ा तो क्या कर लीजिएगा? मैं लोगों को पुकारता हूं, खुद फंस जाइएगा। हाथ छोड़िए। फंसा के देखो, मैं नहीं डरता। क्या चाहते हो आप? मैं जानना चाहता हूं कि तुम इस तरह मेरे पीछे क्यों पड़ी हो? इस पौधे को क्यों तोड़ा है? वह तो पौधा ही है, जी तो आपको ही तोड़ देने का करता है। हाथ छोड़िए। मैंने देखा उसकी कनपटी पर एक सांप का फण फण नहीं, भाला बर्छे की फली। मैंने हाथ छोड़ दिया। वह भागी नहीं, खड़ी रही। मुझे चुप और अबाक देखकर बोली, चिल्लाऊं? कौड़ी डरावे थूक से। रतनी हंसी। तारों की रोशनी में उसकी हंसी झिलमिलाई।
जाइए थोड़ा ब्रांडिल और चढ़ाइए। तुम Naina jogin? हाँ, मैं नॉन Naina jogin ही हूँ। तब माधो बाबू, अब रतनी करीब सटाई, मेरा क्या कसूर है जो 12 साल से वनवास दिए हैं आप लोग। उस बूढ़े को करनी का फल चखाया तो क्या भेजा किया। मैं उस समय उसकी पोती की उम्र की थी, सो आप लोगों ने, खासकर आप दोनों भाइयों ने हम लोगों को रंडी से बदतर कर दिया। आखिर आपके जन्म के दिन रतनी की माँ ही सौर घर में थी। 5 साल तक आप रतनी की माँ की गोद और आंचर में रहे और आपकी आंख में जरा भी पानी नहीं। मैं जवान हुई, आप लोगों ने आंख उठाकर कभी देखा नहीं कि आखिर गांव घर की एक लड़की ऐसी जवान हो गई और शादी क्यों नहीं होती। अब इस बार आए हैं तो कभी आपके मन में यह नहीं हुआ कि रतनी की शादी हुए 2.5 साल हो रहे हैं और रतनी को कोई बच्चा क्यों नहीं हुआ। अटना पटना दिल्ली दरभंगा में आपके इतने डागहर डागडन्नी जान पहचान के हैं, आखिर रतनी की माँ का दूध साल भर तक पिया है आपने। रतनी की माँ को बहुत दिन तक आपने माँ कहा था, लोगों को याद है। दूध का भी एक संबंध होता है। मैंने कहा, रतनी रमेसर जग रहा है, मैं कुछ नहीं समझता, तुम जाओ, कोई देख लेगा। देखकर क्या कर लेगा? रतनी ने बेलाग बेलौस एक अश्लील बात अंधेरे में आग की तरह उगल दी। देखकर आपका अथी और मेरा अथी उखाड़ लेगा। बोलिए, मैं पापिन हूँ, मैं अछूत हूँ, रंडी हूँ, जो भी हूँ आपकी हवेली में पली हूँ। तकदीर का फेर माधो बाबू, रतनी नाम भी आपके ही बाबूजी का दिया है, आपने उसको बिगाड़कर Naina jogin बना दिया। किस कसूर पर? आप लोगों का क्या बिगाड़ा था रतनी की माँ ने, जो इस तरह बोल चाल उठ बैठ एकदम बंद? मैंने धीरे से कहा, ऐसे गांव में अब कोई भला आदमी कैसे रह सकता है? लगा नागिन को ठेस लगी, फुफकार उठी। भला आदमी, भला आदमी, भला आदमी को पूंछ सींग होता है? नहीं होता है। इसलिए पूंछ सींग, जानवर, औरत मर्द, नंगे बेपर्द, अंधकार प्रकाश, गुर्राहट, आंखों की चमक, बड़े बड़े नाखून, बिल्ली शिवा, गृद्धाशया योनिस्या भगनी, भोगिनी महाकुश, स्वरूप छिन्नमस्ता, अट्टहास। अट्टहास सुनकर चौंका, रतनी कहाँ है? वह तो साक्षात नील सरस्वती थी। इस बार गांव में, गांव के आसपास यह खबर बहुत तेजी से फैली कि Naina jogin का जोग माधो बाबू पर खूब ठिकाने से लगा है। रमेसर की माँ को एक दिन खोई हुई चीजें टोकरी में मिली, घर में ही। रतनी ने माधो बाबू को भेड़ा बनाया है तो माधो बाबू ने रतनी का विषदंत उखाड़ दिया है। बोले तो एक भी गाली गंदी या अच्छी। रतनी और उसके नामर्द मर्द को मैं अपने साथ शहर लेता आया हूँ। डॉक्टर को अचरज होता है कि मैं रतनी के लिए इतना चिंतित क्यों हूँ। उन्हें कैसे समझाऊं कि यदि रतनी को कोई बच्चा नहीं हुआ तो वह मेरे बाग के हर पौधे तोड़ देगी, गांव के सभी पेड़ पौधों को तोड़ देगी, गांव के सभी लोगों को तोड़ेगी, गांव में हड्डियां बरसावेगी, नंगी नाचेगी, अश्लील गालियां देती हुई सभी को ललकारेगी। वह सांवली सलोनी लंबी स्वरूपपूर्ण यौवना Naina jogin.
जांच पड़ताल के समय जब रत्नी की लंबाई नापी जाती है, वजन लिया जाता है, पेट टटोला जाता है तो मेडिकल कॉलेज की लेडी स्टूडेंट से लेकर डॉक्टर तक हैरत से मुंह बाएं रहते हैं। औरत ऐसी? 5 दिन हुए हैं। पड़ोस के मल्होत्रा साहब की नौकरानी को 2 दिन वह फ्लैट के नीचे उठाकर फेंकने की धमकी दे चुकी है। शहर की सड़ी हुई गर्मी को रोज 5 अश्लील गालियां देती है। उसका घरवाला गांव लौटने को कुनमुनाता है तो वह घुड़क देती है। हाँ, जब आ गई हूं तो यहाँ तो चाहे लहेरिया सराय चाहे कलकत्ता, जहां से हो कोख को भरकर ही लौटूंगी। गांव तुमको जाना हो तो माधो बाबू टिकस कटाकर गाड़ी में बैठा देंगे, मैं किस मुंह से लौटूंगी खाली। कोई जादू जानती है सचमुच रत्नी, कोई शब्द उसके मुंह से अश्लील नहीं लगता। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे फणीश्वर नाथ रेणु की लिखी हुई कहानी Naina jogin. अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ।